Hello mommies, welcome my channel pregnancy help. My dear mommies, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। डियर मॉमीज, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिलीवरी के बाद जो हमारे प्रेगनेंसी मास्क हमारे फेस पर बन जाता है। जी हाँ, बात कर रहे हैं Chloasma के बारे में। जी हाँ, ये Chloasma क्या है, प्रेगनेंसी मास्क क्या है? एक्चुअल में होता है क्या, जब हम प्रेग्नेंट होते हैं तो प्रेगनेंसी के समय बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस हमारी बॉडी में बनती हैं। आपने देखा होगा प्रेगनेंसी हर किसी की सेम नहीं रहती, किसी किसी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। आपने देखा होगा कि यहाँ पर बहुत सारे ब्लैक कलर के स्पॉट्स बन जाते हैं, ये एरिया पूरा ब्लैक हो जाता है, तो एक तरीके से ना मास्क जैसा बन जाता है वाइट और ब्लैक का। तो ये hyperpigmentation की वजह से होता है। जब बहुत ज़्यादा hyperpigmentation हमारी बॉडी में हो जाता है, बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, तो इस तरीके की चीज़ें होती हैं। तो प्रेगनेंसी के समय जब बहुत ज़्यादा ये चेंजेस आते हैं तो हमारे फेस पे मास्क सा बन जाता है, हमारे जो नीज़ हैं वहाँ पर ब्लैक कलर की स्किन हो जाती है, हमारे जो बेबी बम्प होता है वहाँ पे लीनिया नाइग्रा करके जो एक डार्क लाइन बनती है वो बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन की वजह से हो जाता है। हमारे जो ब्रेस्ट है वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा काला काला हो जाता है, स्किन काली हो जाती है। तो जो हमारे एरिया है बहुत ज़्यादा काले हो जाते हैं, ये होती है hyperpigmentation की वजह से। सेम जो हमारा फेस ये काला काला हो जाता है, ये हमारे लिप्स हैं ये काले हो जाते हैं, अपर लिप्स, हमारे ये चीक बोन है ये हमारी काली काली हो जाती हैं। तो ये सब hyperpigmentation की वजह से होता है, जिनको कि हम Chloasma कहते हैं। प्रेगनेंसी में बहुत सारी प्रेग्नेंट लेडी को ये सिचुएशन फेस करनी पड़ती है। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि ये जब हमारी डिलीवरी हो जाती है तो डिलीवरी के बाद ये नॉर्मल हो जाता है, हल्का पड़ जाता है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम यही सोच के इसको इग्नोर करते हैं कि हाँ डिलीवरी के बाद ये नॉर्मल हो जाएगा, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बट किसी किसी के साथ ऐसा नहीं होता, ये नॉर्मल नहीं होता और उसके साथ ये स्किन पर बना रह जाता है। और फिर जब हम कुछ करने की सोचते हैं तो ये इतना हार्ड हो जाता है कि फिर ये ईजिली हमारे स्किन से नहीं निकलता है। आप ध्यान रखिए कि यदि आपके साथ ऐसा हो रहा है, आपको ऐसा फील हो रहा है कि आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के समय आपके जो ब्रेस्ट है वहाँ पर काला काला हो रहा है, स्पॉट आ रहे हैं, सेम आपके चीक्स पर भी ब्लैक कलर के स्पॉट आ रहे हैं, आपके थाई पर, आपकी नीज पर इस तरीके के hyperpigmentation हो रही है, तो आपको ये बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। स्टार्टिंग टाइम से आप पर आपको इस पर वर्क कर देना है। क्या करना है देखिए, आपको नॉर्मली करना है वो कि आपको पानी बराबर पीते ही रहना है आपकी प्रेगनेंसी में, ठीक है। पानी आपको अच्छे से लेना है, जितना हो सकता है विटामिन सी के फ्रूट्स आपको लेने हैं, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है, इस पिगमेंटेशन को कम करने के लिए, ठीक। और इसके साथ ही आप क्या कर सकती हैं, आपने बहुत सारी चीज़ें इनमें इग्नोर करी, आपने नहीं उस पर काम किया, आप यही सोचते रहे कि ठीक हो जाएगा, लेकिन फिर भी ये ठीक नहीं हो रहा। तो आपको एक काम करना है अपने प्रेगनेंसी के समय से ही कि आपको जो एलोवेरा जेल होता है वो इजीली आपके घरों में मिल जाएगा, अगर नहीं है तो आप बाय कर सकते हैं, आपको रेडीमेड में मिल सकता है। तो जो एलोवेरा जेल होता है उसमें आप एक विटामिन ई का कैप्सूल मिलाकर उसको डेली आपको अप्लाई करना, अच्छे से पहले अपने फेस को क्लीन करना है, देन आपको वो अप्लाई करना है, ठीक है। तो aloe vera gel plus vitamin E का जो कैप्सूल होता है उसको आप अच्छे से मिक्स करिए, देन आप उसको अपने क्लीन फेस पर उसको आप अप्लाई करिए और उसको अप्लाई करने के बाद आप उसको रहने दीजिए। जब भी आप कुछ नेक्स्ट जैसे क्रीम लगा रहे हो, कुछ भी लगा रहे हो, तो उसे अच्छे से वॉश कर दीजिए। कम से कम आपको ये आधा घंटा अपने फेस पर रखना है। अगर आप और इफेक्टिव रिजल्ट चाहते हैं इसका, तो आप जब रात में सोते हैं तो सोने से पहले भी आप ये अपने फेस पर लगा सकते हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि स्टिकी सा फेस हो रहा है तो आप उसे वॉश कर सकते हैं, हल्के ल्यूक वार्म वाटर से आप उसे वॉश कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप उसको होल नाइट छोड़ दीजिए, ठीक है। दूसरा जो मोस्ट इफ़ेक्टिव है, आपको इजीली अपने घर में मिल जाएगा और आप इसके जो बेनिफिट्स नहीं जानते, बहुत अच्छे बेनिफिट होते हैं, वो है रॉ मिल्क, कच्चा दूध। जी हाँ, कच्चा दूध आपके घर में कैसा भी हो, अगर थैली वाला है इट्स ओके, अगर आपके पास जैसा भी दूध आता है वो कच्चा दूध आप लीजिए, रॉ मिल्क लीजिए और उसको आप अपने पहले फेस को अच्छे से क्लीन करिए। क्लीन करने के बाद आप कॉटन से हल्के हल्के अपने फेस पर उसको लगा लीजिए या फिर हाथ में लेकर आप कच्चे दूध से अपने फेस की मालिश करिए। जो भी इफेक्टेड एरिया है, आपकी ब्रेस्ट है, आपकी नीज़ है, आपकी थाई है और जो आपका बेबी बम्प है, वहाँ पर भी आप जो भी जो मैं रेमेडीज़ बता रही हूँ वो आप इसको यूज़ कर सकती हैं, ठीक है। कम से कम आपको ट्वाइस अ डे करना है, दिन में दो बार आपको ये यूज़ करना है। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है कच्चा दूध। जी हाँ, बहुत ज़्यादा। अगर आपकी स्किन डार्क है तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा आपकी स्किन को फेयर करने के लिए। और जब इस तरीके से hyperpigmentation हमारी बॉडी में हो जाते हैं, हमारे फेस पे हो जाते हैं, एक मास्क जैसा क्रिएट हो जाता है, तो वो बहुत ही देखने में गंदा लगता है, क्योंकि हम जो लेडीज़ होते हैं हमारे लिए ब्यूटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैटर रखती है, करती है। तो आपको ज़रूरी है कि आप इस तरीके से अपने फेस को क्लीन करें, साफ़ सुथरा रखें और जब hyperpigmentation हो रहा उसको हटा दें। इसके लिए आपको बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी है। थर्ड, जो कि मैं क्रीम बताने जा रही हूँ, वो क्रीम
आप अपने डॉक्टर से एक बार एडवाइस ज़रूर ले लीजिएगा अगर इस तरीके का hyperpigmentation हो रहा है,
Chloasma आपके फेस पर बन गया है, प्रेगनेंसी मास्क आपके फेस पर बन गया है जो कि नहीं निकल रहा, तो एक्सपोज की वाइटनिंग क्रीम आप यूज़ कर सकती हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं
एक्सपोज की वाइटनिंग क्रीम।
आप अपने डॉक्टर से इसके बारे में पूछ सकते हैं, कंसल्ट कर सकते हैं। जो भी आपकी डॉक्टर हैं, जो भी आपकी गायनोकोलॉजिस्ट हैं, उनसे आप इसके बारे में पूछ सकते हैं। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आप इसको
यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा
हंड्रेड परसेंट अच्छे रिजल्ट आपको इससे मिलेंगे। तो आप ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। जो भी हमारे छुपे हुए एरिया हैं, लाइक हमारे अंडर आर्म्स है, वहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ब्रेस्ट है, हिप
हिप एरिया है, पेट का जो भाग है, जो आपकी
जो लाइन बन जाती है लीनिया नाइग्रा, उस लाइन को भी ये क्लीन करने में आपकी हेल्प करेगी, लेकिन आपको ये कंटिन्यू करना है।
यूज़ करने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर आप करके देख लीजिएगा इस
के बारे में पूछ कर ही इसको आप यूज़ करिएगा,
ठीक है। तो इसको आप यूज़ कर सकती हैं, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। इन सब चीज़ों के लिए ही ये मार्केट में है, तो आपको इसके मल्टीपल बेनिफिट्स देखने को मिल जाएंगे। तो डियर मॉमीज़, यदि इस तरीके की सिचुएशन आ रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि आपका जो स्किन है वो बहुत डल हो गई है, फेस बहुत ज़्यादा आपको ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा फाइन लाइन्स या दिखने लग गई हैं, बहुत ज़्यादा फेस गंदा दिखने लग गया है,
तो आप ये यूज़ करके देखिए, आपको अच्छे रिजल्ट
आपको मिलेंगे। जो भी ये तीन चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, क्रीम और ये दोनों remedies, aloe vera, vitamin E, then raw milk, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं। आपको कुछ और कहीं जाना नहीं।